जावास्क्रिप्ट में डबल इक्वल टू और ट्रिपल इक्वल टू ऑपरेटर से रिलेटेड कई सारे ट्रिकी क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि समटाइम्स बहुत कंफ्यूजिंग होते हैं। तो चलिए कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो आपको जाना चाहिए। ओके, तो एक चीज़ आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि जो ट्रिपल इक्वल टू जो ऑपरेटर है जिसे हम कंपेयर करते हैं आ, आ, दो वैल्यूज़ को, ओके, तो ट्रिपल इक्वल टू में क्या होता है कि ये टाइप भी चेक करता है, वैल्यू को तो चेक करेगा ही, उसके साथ साथ टाइप को भी चेक करेगा। नाउ डबल इक्वल टू में क्या है, केवल वैल्यू को चेक करेगा। ओके, तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ आपको पता होने चाहिए। दो स्ट्रिंग, ओके, दो स्ट्रिंग हमेशा इक्वल होगा अगर उसका sequence, sequence of character and length जो है सेम अगर हो तो। मतलब सिंपल है, देखिए मान लीजिए कि एक वैल्यू है ए बी सी, ठीक है, ए बी सी अगर सेम स्ट्रिंग वैल्यू है, सिंपल सी बात है, सेम स्ट्रिंग वैल्यू है ए बी सी, तो वो हमेशा इक्वल होगा, सिंपल है। और अगर स्ट्रिंग के जगह पे अगर न्यूमेरिक वैल्यू है तो वो भी जो है सेम होगा, बट इसमें शर्त है। ओके, स्ट्रिंग में तो इक्वल होगा अगर सेम वैल्यू है, अगर स्ट्रिंग है दोनों तो ऑफ कोर्स वो इक्वल ही होगा, बट अगर नंबर है तो वो भी जो है इक्वल होगा। बट इन नंबर, नंबर के केसेस में क्या होगा दोस्तों कि अगर एन ए एन है, एन ए एन जिसको बोलते हैं not a number, okay, N A N, N A N A N हमेशा दोस्तों याद रखिएगा ये किसी से भी इक्वल नहीं होता है, इंक्लूडिंग एन ए एन, ये कभी इक्वल नहीं होगा, ओके, किसी भी चीज़ से, इंक्लूडिंग एन ए एन। तो अगर हम करते हैं N A N is equal to N A N, let से मैं यहाँ पर ही शो करा देता हूँ आपको कंसोल में, N A N is equal to is equal to N A N, देखिए हम फॉल्स आ रहा है। ओके, तो नंबर के केस, केस में नंबर हमेशा सेम होता है, बट एन ए एन के केस में ये किसी से भी मैच नहीं करेगा, हमेशा फॉल्स होगा, कभी कंपेयर आप नहीं कर सकते एन ए एन को, इंक्लूडिंग एन ए एन, याद रखिएगा। और एक चीज़ और याद रखना है दोस्तों कि माइनस जीरो और प्लस जीरो करके कुछ नहीं होता है। कभी-कभी कंफ्यूज करने के लिए आपको इस टाइप के कंपैरिजन ऑपरेट, कंपेयर जो है करा देंगे। ओके, तो माइनस जीरो और प्लस जीरो का मतलब जीरो ही हो गया, ये हमेशा ट्रू रहेगा, याद रखिएगा।
राइट। नाउ आगे चलते हैं। अगर बुलियन वैल्यू है तो देखिए जीरो और वन बुलियन वैल्यू में आता है, जीरो और वन ट्रू एंड फॉल्स, याद रखिएगा zero one true and false. तो हमेशा zero is equal to is equal to zero करेंगे तो हमेशा ट्रू मिलेगा, zero is equal to is equal to one करेंगे तो फॉल्स मिलेगा। तो ट्रू ट्रू हमेशा ट्रू होगा, फॉल्स ट्रू हमेशा जो है फॉल्स रहेगा, राइट। नाउ दोस्तों अगला आ जाता है नल और अनडिफाइंड। यहाँ पर भी बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होता है नल और अनडिफाइंड। दोस्तों नल और अनडिफाइंड दोनों इक्वल होता है अगर हम डबल इक्वल टू अगर यूज करें तो। अगर double is equal to use करें तो कोई मैटर नहीं करता है, नल है और अनडिफाइंड है। अनडिफाइंड मतलब वही हो गया जो डिफाइंड नहीं है मेमोरी में, वैल्यू जो है अनडिफाइंड प्रेजेंट है। ओके, मतलब वेरिएबल तो डिक्लेयर है बट वैल्यू डिफाइंड नहीं है, इसका मतलब अनडिफाइंड हो गया। और नल का मतलब हो गया कि वैल्यू कुछ नहीं है। ओके, अगर हम दोनों को दोनों को कंपेयर करें तो ये आपको ट्रू मिलेगा। तो अगर मैं यहाँ पे ब्राउज़र में आपको दिखाऊं तो आप यहाँ पे नोटिस कर रहे होंगे कि ट्रू यहाँ पे है, बट अगर आप ट्रिपल इज इक्वल टू से कंपेयर करेंगे तो क्योंकि टाइप भी चेक हो रहा है यहाँ पे फॉल्स नज़र आएगा। नाउ अब मैं एक एक करके मैं आता हूँ और आपको बताना है कि आउटपुट क्या आएगा। दोस्तों ये हमारा एरे है, एरे हम double is equal to array के साथ कंपेयर करेंगे। ओके दोस्तों इसका आउटपुट बताना है, डबल इज इक्वल टू के साथ कंपेयर कर रहे हैं और फिर ट्रिपल इज इक्वल टू के साथ कंपेयर करेंगे यहाँ पर, और यहाँ पे आपको आउटपुट बताना है। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे इसको चेक करने के लिए कंसोल लॉग कर लेते हैं। ओके तो दोस्तों क्या होता है कि जब आप इम्प्टी एरे को, जब आप इम्प्टी एरे को जब चेक कर रहे हैं डबल इज इक्वल टू के साथ, तो दोस्तों इस कंडीशन में इसका जो आउटपुट आएगा फॉल्स आएगा, क्योंकि एरे जो होता है और ऑब्जेक्ट होता है कभी किसी के भी इक्वल नहीं होता है। याद रखिएगा, कभी किसी के भी इक्वल नहीं होता है। इवन कि इम्प्टी एरे देख रहे होंगे, double is equal to triple is equal to दोनों से चेक किया जा रहा है, फिर भी ये सेम नहीं है, ये इक्वल नहीं हो रहा है। ओके, ये तो एरे के कंडीशन में हो गया। अगर मैं इसके जगह पे ऑब्जेक्ट में रखूं, ऑब्जेक्ट के लिए मैं यहाँ पे करली ब्रेसेस दे देता हूँ। ओके, ये हो गया एम्प्टी ऑब्जेक्ट। तो दोस्तों एम्प्टी ऑब्जेक्ट के केस में भी हमेशा याद रखिएगा कि वह इसका वैल्यू जो है हमेशा फॉल्स रहेगा। ओके, कभी इक्वल नहीं होगा किसी के भी।
इवन देख सकते हैं अगर सेम वैल्यू है तब भी इक्वल नहीं रहेगा। देख सकते हैं फॉल्स आ रहा है। अगर मान लीजिए कि यहाँ पर ए अगर मैं टेन कर दूँ और इस जगह पर भी ए टेन कर दूँ, ठीक है, वैल्यू तो सेम है, की वैल्यू पेयर में दोनों सेम है, बट मैं जब सेव करूँगा तो यहाँ पे उसका फॉल्स आउटपुट आएगा। और दोस्तों नल और अनडिफाइंड के केस में ऐसा नहीं है। नल और undefined triple is equal to में तो ट्रू होते हैं, अदरवाइज ये फॉल्स रहेंगे। अगर मैं सेव करूं तो इसका आउटपुट यहाँ पे देख रहे होंगे फॉल्स ही आ रहा है। तो एक्चुअल में इसे कंसोल लॉग के अंदर रखना चाहिए। तो let's put this in the console log, तब इसका आउटपुट आप कंसोल में देख पाएंगे। तो दोस्तों ट्रिपल इज इक्वल टू में नल और अनडिफाइंड इक्वल नहीं रहेगा, but double is equal to में नल और अनडिफाइंड इक्वल रहेगा। अगर अभी हम चेक करें तो ये इक्वल है, इससे पहले भी मैं दिखा चुका हूँ। नाउ दोस्तों हम आते हैं कि अगर स्ट्रिंग और नंबर है, ठीक है, स्ट्रिंग और नंबर है, अगर दोनों में कंपैरिजन किया जाए तो उसका आउटपुट क्या आएगा। सपोज that मान लीजिए हमारे पास है फाइव, बट एक रियल नंबर है फाइव और एक जो है स्ट्रिंग के फॉर्म में है। ओके, तो हम यहाँ पे डबल कोट में फाइव लिख देते हैं। दोस्तों अगर हम ट्रिपल इज इक्वल टू लिखेंगे तो इसका वैल्यू भी फॉल्स नज़र आएगा, क्योंकि ट्रिपल इज इक्वल टू में ये दोनों के टाइप को भी कंपेयर कर रहा है। तो अब फाइव का टाइप यहाँ पे क्योंकि डबल कोट में है, ये स्ट्रिंग हो गया और ये कोई कोट में नहीं है फाइव, इसलिए नंबर हो गया। तो इस कंडीशन में दोस्तों ये कभी इक्वल नहीं होगा, याद रखिएगा, क्योंकि हम टाइप भी चेक कर रहे हैं और टाइप डिफरेंट है। अगर मैं कंसोल करूं, सेव करूं तो देख सकते हैं फॉल्स आ रहा है, राइट। अगर हम यहाँ पे डबल इज इक्वल टू करें तो दोस्तों यहाँ पे इसका वैल्यू ट्रू आएगा। रीज़न रीज़न कि ये केवल टाइप चेक कर रहा है और जावास्क्रिप्ट एक लूजली टाइप लैंग्वेज है, तो वो ऑटोमेटिक समझ जाता है कि ये इसका टाइप जो है एक्चुअल में ये डबल कोट में भी है तो ये एक नंबर ही है, तो दोनों वो इक्वल कर दे रहा है, right. But triple is equal to use करके आप इसके टाइप को भी चेक कर सकते हैं, मतलब स्ट्रिक्ट टाइप चेकिंग यहाँ पे हो जा रहा है। नाउ ये कंडीशन एक बुलियन वैल्यू के साथ भी है, तो चलिए बुलियन वैल्यू वाला देख लेते हैं। तो दोस्तों बुलियन वैल्यू में अगर हम जीरो को कंपेयर करें, देखिए जीरो और फॉल्स तो दोनों एक ही चीज़ है। अगर जीरो को फॉल्स के साथ कंपेयर करें, अगर triple is equal to use करेंगे तो दोस्तों इसका आउटपुट आएगा फॉल्स। वाई?
ऐसा क्यों? क्योंकि जीरो तो एक नंबर भी है ना, जीरो एक नंबर है और ये एक बुलियन है, फॉल्स एक रियल बुलियन है। तो इस कंडीशन में दोस्तों क्या होगा कि इसका वैल्यू आएगा फॉल्स। Let's save this, देख सकते हैं फॉल्स आ रहा है। बट अगर हम double is equal to use करेंगे तो इसका वैल्यू आएगा ट्रू, क्योंकि जीरो भी फॉल्स हो गया, क्योंकि जीरो को एज अ फॉल्स भी ट्रीट किया जाता है, जीरो को एज अ फॉल्स, और कोई भी अगर, अ, दूसरा नंबर है तो उसे हम लोग ट्रू, अ, रिप्रेजेंट करते हैं। तो मैं अगर सेव करूं तो देख सकते हैं यहाँ पे ट्रू आ रहा है दोस्तों। ट्रू इसीलिए क्योंकि हम डबल इज इक्वल टू के साथ कंपेयर करें, कर रहे हैं, बट अगर हम ट्रिपल इज इक्वल टू के साथ कंपेयर करेंगे तो इसका भी वैल्यू फॉल्स आएगा। दोस्तों इसी से रिलेटेड एक और चीज़ है कि मान लीजिए कि जीरो को जीरो एज ए यहाँ पे नंबर है, राइट, बट अगर हम इसको अगर हम एज ए स्ट्रिंग बना दें, अगर हम इसको मान लीजिए कि डबल कोट या सिंगल कोट में डाल दें और उसके बाद अगर हम कंपेयर करेंगे तो ऑफ कोर्स यहाँ पे ट्रिपल इज इक्वल टू है तो ये नम स्ट्रिंग हो गया और ये बुलियन, तो अभी इस कंडीशन में भी इसका आउटपुट फॉल्स आएगा। मैं सेव करूँ तो ये फॉल्स आ रहा है, बट अगर एक अगर डबल इज इक्वल टू के साथ कंपेयर करूँ तो इसका वैल्यू टू ट्रू आएगा। दोस्तों एक चीज़ और है कि कभी-कभी इंटरव्यूअर ये भी पूछेंगे कि हमारा ये जो ऑब्जेक्ट है और, अ, ये जो एरे है ये हमेशा फॉल्स क्यों हो रहा है, चाहे डबल इज इक्वल टू के साथ कंपेयर करें या ट्रिपल इज इक्वल टू के साथ कंपेयर करें तो क्यों जो है ये फॉल्स हो रहा है। वो बोलेंगे ये तो, अ, दोनों तो एम्प्टी एरे, एरे है या दोनों एम्प्टी ऑब्जेक्ट है, तो फिर इस कंडीशन में भी क्यों इसका आउटपुट फॉल्स आ रहा है, दोनों इक्वल क्यों नहीं है, इसका आंसर पूछ सकते हैं। ओके, तो आपको इस कंडीशन में आपको क्या बताना होगा, देखिए कंडीशन ये है कि अगर दोनों सेम ऑब्जेक्ट को रेफर करेंगे तब जाकर ऑब्जेक्ट हो या एरे हो, अगर सेम एरे या सेम ऑब्जेक्ट को रेफर करेंगे, सेम, सपोज दैट एरे है तो सेम एरे को अगर पॉइंट कर रहा है तब जो है इक्वल होगा, अदरवाइज इक्वल नहीं होगा। क्यों? क्यों? <coughs> क्योंकि ये जो एम्प्टी एरे है, ओके, या फिर एम्प्टी ऑब्जेक्ट है, ये अलग, अ, ऑब्जेक्ट को रेफर कर रहा है, मतलब सेम ही ऑब्जेक्ट को रेफर कर रहा है, अ, मतलब ये डिफरेंट है, ये दोनों डिफरेंट है, ठीक है। राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड में जो, अ, एरे है दोनों अलग-अलग एरे को, अ, रेफर कर रहा है। तो याद रखिएगा कि two two objects are strictly equal, ठीक है, if they refer to the same object. अगर सेम ऑब्जेक्ट को रेफर करेंगे तब दोनों स्ट्रिक्टली इक्वल हो जाएगा।
सेम ऑब्जेक्ट को रेफर करेंगे तो। बट ये दोनों अलग अलग, देखिए ये अलग ऑब्जेक्ट हो गया और ये अलग ऑब्जेक्ट हो गया, भले ही वैल्यू सेम है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वैल्यू सेम हो ना हो, सेम ऑब्जेक्ट को रेफर करना चाहिए तभी इक्वल होगा। बस इस कंडीशन में क्या है दोस्तों, ये अलग अलग ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट जो है अलग अलग है, भले ही एम्प्टी है, दोनों एम्प्टी है, बट अलग अलग है, इसीलिए इक्वल नहीं हुआ। आई होप कि डबल इज इक्वल टू और ट्रिपल इज इक्वल टू से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं इंटरव्यू में, उसमें कन्फ्यूजन होते हैं, वो क्लियर हो गया होगा। और मोस्ट प्रोबेबली जो मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ इसी से रिलेटेड होते हैं और एग्जैक्टली सेम भी आ सकते हैं। So thank you for subscribing the YouTube channel. Have a nice day.